जैई श्रीहरी, स्प्रीच्वल ग्यान चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आज की वीडियो में हम जानेंगे निर्जला एकादशी 2023 को किन वस्तूओं का दान करने से किस पुन्नफल की प्राप्ती होती है जल से भरे कलश का दान करने से श्रधालूं को साल भर की सभी एकादशियों का लाव मिलता है जूते दान करने वाला व्यक्ति सोने के विमान में बैठ कर स्वर्ग लोप में जाता है नमक का दान करने वाले व्यक्तियों को उत्तम भोजन प्राप्त होता है तिल के दान से दुख और रोक से मुप्ती मिलती है वस्त्र का दान करने से आयू बढ़ती है जो लोग अनाच का दान करते हैं उनका घर धन धानने से भरा रहता है इस दिन चने और गुड का दान बहुत मंगलकारी माना जाता है इस दिन आम और खर्बूज दान करने से भी विश्णु भगवान की विशेश क्रपा मिलती है निर्जलाई का दशी के दिन अनाज, जल, कपड़े, आसन, जूता, छत्री और फल का दान करना काफी शुभ माना जाता है इस व्रत में अन, पंखा, छाता, बिस्तर और वस्तरदान करने से पुन्यफल प्राप्त होता है और भगवान विश्णु प्रसन्न होते हैं इस दिन व्रत करने से व्यक्ति को परम पुन्य की प्राप्ती होती है वीडियो को लाइक करें, जादा से जादा लोगों तक शेयर करें इसी तरह की और वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें